आपको बता देख बयान जो है वो सामने आया इसराइल हमास युद्ध को लेकर दरसल ये पुतिन का बयान और पुतिन ये कह रहे है आज जो ये युद्ध के सिती है जो मध्यपूर्व के हालात है उसके लिए जिम्मेदार अगर कोई है तो वो अमेरिका है ये पुतिन का बयान हाला कि पुतिन जो है वो फिलिस्टीन के साथ खड़े है उनका देश उनका समर्थन कर रहा है और इसलिए बयान भी मास्कूर्व जिसमें वो सीधे तोर पर इन सब के लिए जिम्मेदार अमेरिका को बता रहे है और ये पहली बार नहीं है क्योंकि जब उक्रेन और रूस के बीच भी युद्ध छिड़ा तब से वो कहते हा रहे है कि हालात पर अगर किसी की जिम्मेदारी बनती वो अमेरिका अमेरिका की वज़े से ही इस तरीके के हालात पैदा हो रहे है और एक बार फिर से वही आरोब दोहराते हुए पतिन इस्राइल और हम लोगा इस्राइल है जो एक्री से बीचिक हालात शड़ा थच अश्सक अज़ इस मेरा टास्या रहे है किसे ओज़ा है। अज़ा है फुछ है है और ऑार पste किसे बीच अज़ाद उर्चल-चाहे हैं ovक्री इसे से हैं और सब्स्थीश प्रूछाँ है किसे अज़ा है किसी कि ऑग मिजले लूरी गल्पोरी मुटली के उिर्षा ही लाओ का एप जाने खा उन्टिजे शोच्या लेह उता है ये जाल मंगूरे उन्हों पार्षा से लिली है उल्पिदाथाने के लाओ का जड़ और उन्म ने लृग को लाओ को इपना बोली जाता है компरमिस आ घचिछेए झाल